बोडी बेल्ट कैसे पेनाएं कि दिखाएंगे उससे पहले हम साइज के बारे में देख लेते हैं ये बारे में आज का हमारा टोपिक है कि जो बोडी बेल्ट बोडी बेल्ट बोडी बेल्ट कैसे पेनाएं या हारनेस कैसे पेनाएं अपने डोग को और कितने परकार के हारनेस या बोडी बेल्ट आते हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे और हम डोग को पेना के भी दिखाएंगे कि ये कैसे फिट आता है और कैसे पेनाते हैं डोग को चलिए अब हम स्टार्ट करते बोडी वेल्ट बहुत सारे परकार क्याते हैं इसपेशल आपको जो आपके आसपास में या आपके जो पैट शोप पर या क्लिनिक पर आपको ऐसे वाले बोडी वेल्ट सबसे जादा मिलते हैं आप किसी भी पैट शोप के पास में जाओगे या कहीं पर भी आप भार पट्टे रखते हैं तो उनके पास में इसपेशल ऐसे वाले ही आपको बोडी वेल्ट मिलेंगे अब हम देखेंगे कि बोडी वेल्ट कैसे पहनाते हैं और इसको अच्छी तरीके से मेंटें कैसे रखत प्लीज प्लीज लाइक कर दो और दूसरी बात हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो हम डोग रिलेटीड और पैट रिलेटीड वीडियो हम डालते रहते हैं चलिए हम अपने डोग को बोडी वेल्ट पैना के दिखाएंगे उससे पहले हम साइज के बारे में द सब्सक्राइब कर दोग कर दोग को बोडी वेल्ट रहते हैं वह उनको पराया जाता है या जो इसमोल ब्रीड होता है जैसे पग जो उनको पराते हैं इसको पॉण इंची बोलते हैं जो कि आदा इंची से थोड़ा बड़ा होता है समें साइज में आप ऐसे देखोग ने य एक इंची है फिर रेड़ इंची है फिर ये दो इंची है देखेंगे कि डोग को या कि किस एज के पपी को बोडी वैल्ट कुन से क्या साइज आएगा ये तीन मेने से पांच मेने के पपी के नोर्मली आ जाता है आप इसमें एकजेस्ट भी कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है छोटा बड़ा हो जाता है और फिर इसके बाद में ये पांच मेने से एक साल के बीच के डोग को आते हैं और ये वाला एक से डेड़ साल के बीच मे कि लोग उता है या बोत साल साल तक कि बीडिय नहीं करते हैं उसके बाद में जो फुल अड़्टी डोग होता है जो पकि यह पर जइला जाता है । यह सबसे बड़ा शाय जाता है जो कि न.. जुब हाई रोट वेलर फल्टी बी बीड है उनसा सब से जज़ाध़ है अब हम अपने डोग को बोडी बैल्ट पिना के दिखाएंगे चलिए अब हम अपने डोग के उपर बोडी बैल्ट पिनाते हैं आज हमारी जो यह डावर मेंड के हमारे पास में फीमेल है और इसके हम यह बोडी बेल्ट पिनाएंगे और आपको दिखाएंगे कि बोडी बेल्ट कैसे पिनाते हैं और अब यह आप एक बार यहां से जो फुक होते हैं उसको खोल लो और फिर बाद में थोड़ा एक्जस्ट कर लो कि यह ज्यादा बड़ा ना रहे और छोटा ना रहे यहां पर फुक आता है तो आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हो जैसे भी आपके पास में डोग है उसके अ आप इसको ऐसे नीचे रख करके और फर्स्ट जो लेग होता है इसमें डालो और सेकेंड इसमें और फिर यह वाले उपर ऐसे करके यहां पर चेस्ट पर आ जाएगा और फिर यहां पर जो यह वाला हुक होता है उसको यहां पर बंद कर दो और बंद करके आप इसको यहां से क्लिप होती हैं उसको थोड़ा ताइट कर दो यह हमने टाइट कर दी है और बिलकुल ये इसके फिट आ गया है देखो ये उसके बिल–विट पैनाने से पहले अपने डोक को जो बोन आती है लिश्यम बोन आती है और एक जो वैसे वाली बोन आती है उसको आप खिलाए जिससे कि यह बोडी बैल्ट है उसको काटना पाए अब अब करें आप कि अब करें अब कि अब करेंगे आप